हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, भारत की प्रमुख नदियाँ कहाँ पे और किस सागर में गिरती हैं, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पश्चिम की ओर से। तो सबसे पहले आता है हमारा sindhu nadi. sindhu nadi अभी वर्तमान में तो पाकिस्तान में बहती है, लेकिन इसका कुछ हिस्सा भारत के क्षेत्रों में बहता है। ठीक, तो देखिए ये जो sindhu nadi है लगभग इसकी लंबाई 3100 किलोमीटर है। कितना? 3100 किलोमीटर लगभग। देखिए 3180 या 3182 है, तो मैं 3100 बता रहा हूँ लगभग। ठीक, और यह किस नदी में गिरती है, यह किस सागर में गिरती है? यह गिरती है अरब सागर में। ठीक, sindhu nadi किस सागर में गिरती है? अरब सागर में। और सिंधु की जो है पाँच सहायक नदियां हैं या फिर उप नदियां हम बोल सकते हैं। सहायक नदी को उप नदी भी बोला जाता है। ठीक, तो देखिए कौन कौन है सिंधु की सहायक नदी। सबसे पहले आता है हमारा काबुल नदी, जो कि अफगानिस्तान तक बहती है। वो दूसरा आता है झेलम नदी, तीसरा आती है चेनाब, चौथी आती है रावी, पांचवी ब्यास। ठीक, ब्यास को बिपाशा भी बोला जाता है, और सतलुज। ये नदियां सिंधु की सहायक है मुख्य रूप से पांच। अब देखिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे कुल छः नदियाँ हैं, लेकिन मुख्य रूप से पांच ही गिने जाते हैं। ये झेलम और काबुल नदी को एक साथ गिना जाता है। ठीक, देखिए तो ये हो गया सिंधु। ये वर्तमान में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हिस्सा इसका बहता है और भारत में कुछ राज्यों में इसका हिस्सा पाया जाता है। दूसरे नंबर पे हम बात कर लेते हैं, तो दूसरे नंबर पे आती है हमारी ganga nadi. ठीक, जो कि भारत की राष्ट्रीय नदी भी है और भारत की राष्ट्रीय मछली जो डॉल्फिन है यह भी ganga nadi में ही पाया जाता है। अब जान लेते हैं इसकी लंबाई। तो ganga nadi की लंबाई लगभग 2500 किलोमीटर है। तो कुल लंबाई तो 2510 है, तो 2500 मानिए, 2500 किलोमीटर। और इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी है वो देखिए। तो सबसे पहले आता है चंबल, दूसरे नंबर पे आता है यमुना और तीसरे नंबर पे आती है सोन। ये गंगा की प्रमुख सहायक नदियां हैं, तीन तीन प्रमुख है। कौन कौन? सोन, चंबल और यमुना। और इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर है लगभग। और यह भारत की राष्ट्रीय नदी है और इसका जल गिरता है जाकर के आपका बंगाल की खाड़ी में। यह बांग्लादेश से होते हुए घुसती है और बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है। तो बांग्लादेश में गंगा को पद्मा के नाम से जाना जाता है। ठीक, पद्मा, वहाँ पे आप गंगा बोलिएगा तो नहीं समझ पाएंगे, वहाँ पे पद्मा बोला जाता है ganga nadi को। ठीक, उसके बाद देखिए ये आती है Brahmaputra nadi. तो Brahmaputra nadi जो है तिब्बत से निकलती है मानसरोवर झील से, और इधर से मिजोरम, मेघालय होते हुए फिर बांग्लादेश, सॉरी बांग्लादेश होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है।
जो ये Brahmaputra nadi है इसे तिब्बत में तांगसेपे के नाम से जाना जाता है और भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से, और जब बांग्लादेश में घुसती है तो बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है, जमुना कहा जाता है, जमुना। जी हाँ, ये चीज़ हो गई। अब देख लेते हैं जो Brahmaputra nadi की लंबाई है, इसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है लगभग, ठीक, उनतीस सौ किलोमीटर। और यह तीन देशों की यात्रा करती है, पहला तिब्बत, दूसरा भारत और तीसरा बांग्लादेश। ये चीज़ हो गई। अब देखिए यहाँ पे जो भारत में है ना, मेघालय राज्य में जैसे ये घुसती है तो वहाँ पे गारो और खासी की पहाड़ियाँ हैं, उनसे होते हुए गुजरती है। तो गारो और खासी की पहाड़ियों के बारे में मैं कुछ बता देना चाहता हूँ। तो गारो और खासी की पहाड़ियाँ यह मेघालय राज्य में पाई जाती हैं और ये जो पहाड़ी है यह वहाँ की दो प्रमुख जनजाति है, गारो और खासी, उन्हीं के नाम पर रखा गया है, ठीक। गारो और खासी पहाड़ का नाम वहाँ के दो जनजातियों के नाम पर मेघालय राज्य में पाई जाती है। अब देखते हैं हमारा, तो हमारा अगला नदी आ जाता है हमारा महानदी। तो महानदी मुख्य रूप से ओडिशा राज्य में बहती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। उसके बाद हम देखते हैं ताप्ती। तो ताप्ती नदी जो है अरब सागर में गिरती है। नर्मदा, Narmada nadi भी अरब सागर में गिरती है। Narmada nadi की कुल लंबाई बता दे तो तेरह सौ किलोमीटर है, लगभग तेरह सौ बारह है, लेकिन मैं तेरह सौ यहाँ पे मान के चलते हैं, ठीक। उसके बाद Narmada nadi को जो है कहा जाता है मध्य प्रदेश की जीवन रेखा। अब देख लेते हैं दक्षिण भारत में। तो दक्षिण भारत यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाता है। तो दक्षिण भारत में मुख्य रूप से जो दक्षिण भारत की गंगा कही जाती है वही कही जाती है गोदावरी को। Godavari nadi को वृद्ध गंगा या दक्षिण भारत की गंगा कही जाती है। अब बात कर लेते हैं दक्षिण भारत में ये जो Godavari nadi है यह तो महाराष्ट्र से उत्पन्न होती है, लेकिन यह बंगाल की खाड़ी में आकर के गिरती है, ठीक। अब देखते हैं इसके बाद कृष्णा नदी। कृष्णा नदी को कहा जाता है कि इसमें हीरे पाए जाते हैं, तो यह नदी भी बंगाल की खाड़ी में आकर गिरती है। कृष्णा और तुंगभद्रा दोनों एक साथ मिल जाते हैं और यहाँ पे आके गिर जाते हैं बंगाल की खाड़ी में। अब उसके बाद आता है हमारा पोन्नार नदी। पोन्नार नदी भी आके हमारी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कावेरी नदी भी बंगाल की खाड़ी में आकर के गिरती है, ठीक। तो इतने सारे हो गए नदियाँ। देखिए भारत में जो प्रमुख नदी है ना, यह अक्सर जो लड़कियों के नाम है, भारत में नदियों के नाम पर ही भारत की लड़कियों का नाम रखा जाता है। तो ये होगी भारत की प्रमुख नदियाँ और ये कहाँ पे गिरती हैं, किस राज्य से होते हुए गिरती हैं। तो एक छोटा छोटी जानकारी में मोटा मोटा जानकारी आपको दे दिया। तो I hope कि आपको यह वीडियो कुछ जानकारी दी होगी। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए और आगे बढ़िए। धन्यवाद।